हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है तो वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा, तभी आपको सारे टिप्स समझ में आएँगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि फ्रेंड, सर्दियों के मौसम में हर कोई सॉक्स पहनना पसंद करता है और ये पहनने भी चाहिए सर्दियों के मौसम में। तो फ्रेंड, क्या होता है कभी कभी एक सॉक्स फट जाता है या कहीं गुम जाता है, जिससे कि हमारे पास एक सॉक्स बचता है। तो फ्रेंड, हम उसे कभी-कभी फेंक देते हैं। तो फ्रेंड, उसे फेंके नहीं, आप उसका बहुत ही अच्छे तरीके से यूज ले सकते हैं। तो ये देखिए, जैसे कि हम कभी बाहर जाते हैं और चूड़ियाँ पहनते हैं और पहनने के बाद उसे ऐसे ही रख देते हैं, जिससे कि हमारी कई चूड़ियाँ टूट जाती हैं और सेट ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड, आपको इस तरह से सॉक्स में रखना है, जिससे कि आपकी चूड़ियाँ ना ही टूटेंगी और ना ही ख़राब होगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप ढेर सारी चूड़ियों को सॉक्स में रख सकते हैं, ये देख सकते हैं। अब आप इसे अलमीरा में कहीं भी रख दीजिएगा, जिससे कि ये टूटेंगी नहीं और ना ही ख़राब होगी। ये देख सकते हैं फ्रेंड, आई होप आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आया होगा। अगला टिप्स होने वाला है इस तरह से बॉक्स को लेकर के, जैसे कि कभी हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या कभी कुछ मार्केट से लाते हैं, तो इस तरह के बॉक्स जो है कि हमारे पास ढेर सारे हो जाते हैं और हम इन्हें कचरा समझ के फेंक देते हैं। तो फ्रेंड, ये बॉक्स हमारे बहुत ही काम के होते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद अब आप कभी भी इन्हें कचड़े में नहीं फेंकोगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे एक बॉक्स ले लिया है, जैसे कि अब हमारे पास इस तरह की ढेर सारी पॉलीथिन इकट्ठा हो जाती हैं और ये यहाँ वहाँ पड़ी रहती हैं। तो आपको क्या करना है, इसी में सारी पॉलीथिन को डाल देना है इस तरह से। ये देखिए, इसमें ढेर सारी पॉलीथिन आ जाएंगी आपकी, जिससे कि आपका घर भी ऑर्गेनाइज हो जाएगा और जब आपको पॉलीथिन चाहिए हो तो आपको टाइम पे मिल भी जाएंगी। इस बॉक्स के ढक्कन में एक छेद बना लिया था और इस तरह से हैंग कर दिया है। ये देखिए, अब इस तरह से आप इसके छेद में से पॉलीथिन निकाल सकते हैं और जब इसमें की सारी पॉलीथिन ख़त्म हो जाए तो आप इसमें दोबारा से पॉलीथिन रख दीजिएगा और जब ज़रूरत हो तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, आई होप आपको ये टिप्स भी ज़रूर पसंद आया होगा। अगला टिप्स होने वाला है इस तरह से ढक्कन को लेकर के, जैसे कि हमारे पास कुछ डिब्बों के ढक्कन पड़े रहते हैं, जैसे कि डिब्बे टूट जाते हैं और उनके ढक्कन रह जाते हैं, तो हम उन्हें बहुत ही अच्छे से यूज में ले सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे ढक्कन में डबल साइडेड टेप को चिपका दिया है। अब आप इसे कहीं भी दीवार में इस तरह से चिपका दीजिएगा।
और इसमें जैसे कि हमारे बच्चों के आईडी कार्ड होते हैं तो वो मिलते नहीं हैं टाइम से तो आप इसमें हैंग करके रख सकते हैं, ये देख सकते हैं, जिससे कि वो गुमेंगे नहीं। आई होप आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आया होगा। तो फ्रेंड, अगला टिप्स होने वाला है इस तरह से स्टाम्प पैड को लेकर के, जैसे कि वो हमारे पास नहीं होता है और कभी-कभी हमें उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो आपको इस तरह से देखिए, पेन की जो स्याही होती है तो आप अंगूठे में इस तरह से लगा लीजिएगा, ये देख सकते हैं, जिससे कि अब स्टाम्प पैड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप अच्छे से अंगूठे का निशान ले सकते हैं। तो यहाँ पे सारे अंगूठे में स्याही को लगा लिया है, ये देख सकते हैं फ्रेंड आप। ये देखिए, अब आप इस तरह से अंगूठे का निशान ले लीजिएगा। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से जो है कि निशान लग जाता है। कभी-कभी जैसे कि हमारे घर में स्टाम्प पैड नहीं होता है तो आप इस तरह से अंगूठे का निशान ले सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, कितने अच्छे से निशान लग गए हैं। आई होप आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगला टिप्स होने वाला फ्रेंड, इस तरह से स्लीपर इसको लेकर के, जैसे कि कभी हमारी स्लीपर गीली हो जाती हैं और हम इस तरह से इन्हें टिकाते हैं तो ये टिकती नहीं है, ये देखिए। तो फ्रेंड, इसके लिए आपको क्या करना है जिससे कि ये टिक जाए और जल्दी से सूख जाए, तो यहाँ पे आपको लेनी है एक क्लोथ क्लिप, ये तो सभी के पास होती है। और इस तरह से आप क्लोथ क्लिप को लगा दीजिएगा स्लीपर में। अब आप इसे टिका दीजिएगा जिससे कि आपकी स्लीपर नहीं गिरेगी और इसका पानी भी जल्दी सूख जाएगा। अगला टिप्स होने वाला है इस तरह से शूज को लेकर के, जैसे कि हमारे हो या बच्चों के शूज हम धुल देते हैं तो इन्हें कैसे जल्दी से सुखाएं। कभी-कभी क्या होता है जैसे कि धूप नहीं निकलती है और हमें इन्हें सुखाना रहता है। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी जिससे कि आपके शूज मिनटों में सूख जाएंगे। तो यहाँ पे आपको लेनी है दो पॉलीथिन, जिसमें हम सब्जी लाते हैं, हमें उसी पॉलीथिन की ज़रूरत है। और यहाँ यहाँ पे रस्सी बंधी हुई थी तो इस तरह से पॉलीथिन में ये देखिए आपको सूज को डाल देना है और पॉलीथिन को क्लोथ क्लिप से दबा देना है, जिससे कि सूज का सारा पानी निकल जाएगा और ये बहुत ही जल्दी सूख जाएंगे। अगला टिप्स है इस तरह से, जैसे कि हमारे पास मटका स्टैंड होता है और हम इसका यूज गर्मियों में ही करते हैं जब हम मटके में पानी भरते हैं, नहीं तो ये यूं ही पड़ा रहता है। तो फ्रेंड, हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आपको इस तरह से एक प्लेट लेनी है जो कि आपके पास वेस्ट पड़ी हो, आप यूज़ ना करते हो, और इस तरह से आप इसके ऊपर रख दीजिएगा। तो ये देखिए आप छोटे-छोटे डिब्बे इसमें रख सकते हैं और जौन सा डिब्बा आपको चाहिए हो तो वो आप उठा करके यूज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप इसका यूज ले सकते हैं मटका रखने वाले स्टैंड का, ये देख सकते हैं फ्रेंड। और गर्मियों के मौसम में आप दोबारा से इसमें मटका रख सकते हैं। अगला टिप्स होने वाला इस तरह से फ्रेंड फ़ोन को लेकर के, जैसे कि कई बार हमें किचन में खाना बनाते टाइम कुछ देखना रहता है तो ये बार-बार फिसल जाता है, इस तरह से ठीक से नहीं रोकता है। जैसे कि हमारे पास टेप होती है और वो ख़त्म हो जाती है तो हम इसे फेंक देते हैं, तो आप इस तरह से ये देखिए फ़ोन को चला सकते हैं और ये गिरेगा भी नहीं।